हेलो दोस्तों, कैसे हो? तो दोस्तों आज के इस नए वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज के इस नए वीडियो में लोग बात करने वाले टेस्ट सीरीज के थर्ड मैच के बारे में, जो कि होने वाला है वेस्ट इंडीज़ और इंग्लैंड, इन दोनों टीमों के बीच में। दोस्तों ये मैच आज शाम को सेवन थर्टी पी एम को स्टार्ट होगा। वेन्यू होने वाला national cricket stadium Saint George Grenada. ठीक है, इंटरेस्टिंग मैच है। पहले दो टेस्ट मैचेस ड्रॉ रहे हैं, ये थर्ड मैच है, न्यू वेन्यू पे मैच है। इस वेन्यू पे ज़्यादा मैचेस होते नहीं है, तो इंटरेस्टिंग रहेगा, क्या पिच रिपोर्ट रहेगा। पहले दो टेस्ट मैचेस में हम लोगों ने अच्छा किया है और ये हम लोग लास्ट टेस्ट मैच में भी अच्छे मोड के साथ एंड करने की कोशिश करेंगे। आगे बढ़ने से पहले सिंपल है, आपको Telegram Channel से ज्वाइन होना है, because वहीं पे आपको रेगुलर Final Updates मिलते हैं। Telegram Channel पे आपको पिछले मैचेस के रिजल्ट्स भी देखने को मिल जाएंगे, तो जरूर ज्वाइन हो जाना। Telegram Channel की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगी। गाइस यार पिच रिपोर्ट की बात करें तो यहाँ पे लास्ट टेस्ट, टेस्ट मैच होता था 2015 में, वेस्ट इंडीज वर्सेस इंग्लैंड का ही वो मैच था। वो मैच इंग्लैंड जीता था, जिसमें प्लेयर ऑफ द मैच बने थे जो रूट, जिन्होंने फर्स्ट इनिंग में आई थिंक 180 प्लस की पारी खेली थी, वो भी नोट आउट। ठीक है, तो उसके बाद कोई टेस्ट मैच नहीं हुआ। डोमेस्टिक की बात करें तो इस साल डोमेस्टिक मैच यहाँ पे हुए नहीं है, तो ज़्यादा कुछ पिच के बारे में बता नहीं पाएंगे। ठीक है, कोशिश कर रहा था कि फ़ोटो देखने को मिल जाए, बट फ़ोटो भी किसी ने भी अप, अपडेट नहीं किया है, तो वो भी इशू है। बट हाँ, मैच स्टार्ट होने तक कुछ ना कुछ तो मिल जाएगा, कहीं ना कहीं से तो फोटो मिल जाएगा और वहाँ से पता चल जाएगा किस तरीके से पिच है। ठीक है, अभी के लिए हम लोग कंसिडर करते हैं एक फ्रेश पिच रहेगी, ऑब्वियसली पेसर्स को एडवांटेज रहेगा, बट बैटर्स भी रन बनाएंगे और on last two days spinners game में आएंगे। इंग्लैंड की बात कर लेते हैं तो कुछ इस तरीके से इन्होंने अपनी प्लेइंग इलेवन अनाउंस कर दी ऑलरेडी। ठीक है, एक चेंज किया है। लास्ट में जो मैथ्यू फिशर खेले थे और उनके जगह भी क्रेग ओवरटन खेलेंगे। एक्चुअली क्रेग ओवरटन ही स्क्वाड प्लेइंग इलेवन का हिस्सा थे लास्ट मैच में भी, बट जस्ट बिफोर टॉस कुछ इंजरी इशू हो गया उनके साथ। ठीक है, तो उनके जगह पे मैट फिशर खेल गए थे लास्ट मोमेंट पे, बट अभी फिट है, अवेलेबल है और आपको खेलते हुए दिखेंगे और यही ग्यारह आपको खेलते हुए दिखने वाली है। अब तक हुआ क्या है, जैक क्राउली ठीक लगे, स्पेशली सेकंड इनिंग में। फर्स्ट इनिंग में दोनों मैचेस में स्ट्रगल किया और सेकंड इनिंग में दोनों मैचेस में रन बनाए। एलेक्स हेल्स के अब तक ज़्यादा कुछ नहीं बने, फिर भी पिछले मैच में तो स्टार्ट मिला था बट कन्वर्ट नहीं कर पाए। जो रूट 200 लगा चुके हैं, ठीक है, और एक हंड्रेड लगाया था सेकंड इनिंग में, वो भी फर्स्ट टेस्ट मैच में, और सेकंड टेस्ट मैच के फर्स्ट इनिंग में इन्होंने 153 बनाए थे। ठीक है, डैन लॉरेंस ये गेम चेंजर रहे थे पिछले मैच में, 91 प्लस 41 की बहुत इंपॉर्टेंट पारियां खेली जो हमारे लिए गेम चेंजर बने थे, हमारी टीम का हिस्सा भी थे, प्लस एक विकेट भी इनको मिली थी। ठीक है, पहले मैच में भी इन्होंने ठीक ठाक रन बनाए थे और अच्छे फॉर्म से आ रहे हैं, देख के चलोगे। बेन स्टोक्स फाइनली एक बड़ी पारी आई, 120 बनाई इन्होंने 125 बॉल में। पिछले मैच में बॉलिंग तो अच्छी कर ही रहे हैं बट बैटिंग सॉलिड करी थी। जॉनी बेयरस्टो की बात कर लेते हैं तो पहले टेस्ट मैच में 140 की बढ़िया पारी खेली थी, पिछले टेस्ट मैच में 20 प्लस 29 की दो ठीक ठाक पारियाँ थी।
Ben Foakes wicket keeper batter है, इन्होंने फॉर्म दिखाया है, बहुत रन नहीं बनाए पर फिर भी 42, 33, 11 not out run बनाए हैं। वोक्स विथ बैट बहुत अच्छे लगे हैं, 28, 18 not out, then 41 in last match and then 9 run not out, but bat के साथ सिर्फ दो विकेट्स है, सॉरी बॉलिंग के साथ सिर्फ दो विकेट्स, ये कंसर्न रहा है। क्रेग ओवरटन पहला टेस्ट मैच खेले थे, सिर्फ दो विकेट्स मिली थी, सेकंड टेस्ट मैच में खेले नहीं। जैक लीच अच्छी बॉलिंग अब तक रही है, टोटल अगर देखो ग्यारह विकेट्स निकाल चुके हैं दो टेस्ट मैच में मिलके। साकिब महमूद ने अपने डेब्यू टेस्ट मैच में चार विकेट्स निकाली थी। मैथ्यू फिशर ने अपने डेब्यू टेस्ट मैच में सिर्फ एक ही विकेट निकाली थी, जो अभी इस मैच में खेलने वाले। मार्क वुड ऑब्वियसली एक ही टेस्ट मैच खेलते, बट ये अभी अवेलेबल नहीं है। विंडीज़ की बात कर लेते हैं, कुछ इस तरीके से इनकी प्लेइंग इलेवन रही है पिछले दोनों टेस्ट मैच में और मुझे लगता है इसी प्लेइंग इलेवन के साथ ये लोग कंटिन्यू करेंगे। क्रेग ब्रेथवेट इनके लिए एज अ कैप्टन ये लीडिंग फ्रॉम द फ्रंट लग रहे हैं, 55, 33 पहले मैच में, सेकेंड मैच में 160, then 56 not out plus जरूरत पड़ने पर ऑफ ब्रेक स्पिन बॉलिंग कर लेते, एक विकेट निकाल चुके हैं। कैम्बेल के रन नहीं बने, शामरा ब्रुक्स के रन नहीं बने। क्रुमा बोनर की बात करें, इन्होंने पहले मैच में बढ़िया पारी खेली थी और सेकंड मैच में रन नहीं बने। ब्लैकवुड ने पहले मैच में रन नहीं बनाए थे बट सेकंड मैच में वो हंड्रेड लगाया था, देख के चलोगे। होल्डर पिछला मैच उतना अच्छा नहीं रहा, पहले मैच में जरूर इन्होंने 45 प्लस 37 की पारी खेली थी, तीन विकेट्स निकाले थे, बट पिछले मैच में रन भी नहीं बने और विकेट भी इनको सिर्फ एक ही मिला था। Joshua da Silva as a wicket keeper अच्छे लगे, 32, 33, 30 not out की पारियां खेली है। Alzarri Joseph can bat, bowling की बात करें तो उन्होंने अब तक सात विकेट्स निकाली दो टेस्ट मैच में। केमार रोच को मिली है सात टेस्ट में सात wickets in two test matches. Jayden Seales को मिली है सात विकेट्स और वीरास्वामी परमाल को पिछले मैच में मिली थी पाँच विकेट्स। तो देख के चलना ऑलमोस्ट हर बॉलर ने इक्वल अमाउंट ऑफ विकेट्स निकाली है, तो इंपॉर्टेंट रहेंगे, देख के चलोगे। दोस्तों बनाते हैं स्मॉल लीग की टीम। विकेट कीपर सेक्शन में आपको मिलते हैं जॉनी बेयरस्टो, जोशुआ दा सिल्वा और बेन फोक्स, ठीक है। विकेट कीपिंग में अगर आप मतलब क्रेडिट के इश्यूज आने वाले आपको पता है, तो कहीं ना कहीं आपको यहाँ पे रिस्क लेना पड़ेगा, बेस्टो को ड्रॉप करने का रिस्क लेना पड़ेगा, जो मैं लेना नहीं चाहता हूँ। अगर अच्छी बैटिंग विकेट रही तो इनका रोल इंपॉर्टेंट रहेगा, बट अब क्या ही करते, क्रेडिट्स के इश्यूज आने वाले हैं। जोशुआ दा सिल्वा, बेन फोक्स दोनों विकेट कीपिंग करते, रन नहीं बनाए बहुत, बट विकेट कीपिंग से पॉइंट दे सकते हो, डिसेंट अमाउंट ऑफ रन इन्होंने बनाए हैं। Batting section, Joe Root, Kraigg Brathwaite, Dan Lawrence, तीनों मुझे सबसे इंपॉर्टेंट है और तीनों को मैं जरूर प्रेफर करूंगा। इनके अलावा क्रुमा बोनर, देखो पिछले मैच में रन नहीं बनाए, बट पहले मैच में उन्होंने बढ़िया हंड्रेड लगाया था। ब्लैकवुड ने पिछले मैच में हंड्रेड लगाया है, जैक क्राउली ने पहले मैच में हंड्रेड लगाया था, तो all three are very good, मतलब तीनों परफॉर्म कर चुके हैं अब तक सीरीज में, तो आप इनको ट्राई कर सकते हो। बट तीनों के क्रेडिट्स देखो नाइन नाइन क्रेडिट्स है और पहले ऑलरेडी हमें क्रेडिट्स के इश्यूज आ रहे हैं, तो मैं नहीं ले पाऊंगा। बट हाँ, ये आपके ग्रैंड लीग पिक्स डेफिनेटली होनी चाहिए। ऐसे प्लेटफॉर्म पे खेल रहे हो जहाँ पे क्रेडिट का इशू नहीं है, वहाँ पे आप इनको जरूर प्रेफर कर सकते हो, देख के चलोगे। बाकी Brooks, Alex Lees, John Campbell, इन तीनों के रन नहीं बने हैं, ग्रैंड लीग में रोटेट करना ज़्यादा रिकमेंड नहीं करूँगा। Allrounder section, Ben Stokes, Chris Woakes, Jason Holder, ये तीनों इंपॉर्टेंट। देखो क्रिस ओक्स को ड्रॉप किया जा सकता था, बॉलिंग अच्छी नहीं रही है, बट 8.5 क्रेडिट्स में मिलते हैं, बैटिंग कर रहे हैं रेगुलरली और कंसिस्टेंटली रन बना भी रहे हैं, तो क्यों ड्रॉप करना। बॉलिंग तो कर ही जाते हैं, हो सकता है एक दो विकेट ले जाए या फिर इससे ज़्यादा लेके चले जाए, तो कोई लॉजिक नहीं बनता इनको ड्रॉप करने के पीछे। होल्डर क्रेडिट्स मैनेज करने के लिए हो सकता है पब्लिक ड्रॉप कर दे, बट यार ये गलती नहीं करेंगे, टेस्ट क्रिकेट है और टेस्ट क्रिकेट में ये बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है। काइल मेयर्स मेरे हिसाब से नहीं खेलेंगे। Bowling section Jack Leach, Alzarri Joseph, देखो इन दोनों के बिना मैं जाने नहीं वाला, मोस्टली जैक लीच, क्योंकि इन्होंने कंसिस्टेंटली विकेट्स निकाली है। फिर से पिच रिपोर्ट मैटर करेगा जो हमें मिलेगा टॉस के टाइम पे कि एक्चुअली पिच किस तरीके से खेलने वाली है, ठीक है। तो उस हिसाब से हम लोग डिसाइड करेंगे पेसर्स का क्या रोल है, स्पिनर्स का क्या रोल रहेगा, और फिर हम लोग फाइनल पिक्स लेंगे बॉलिंग सेक्शन में स्पेशली, जो बहुत ज़्यादा मैटर करेगा टॉस। तो वेट करना, उस टाइम पे पिच रिपोर्ट मिलेगा जरूर, ठीक है। अभी के लिए मैं अल्जारी जोसेफ को ले रहा हूँ, पब्लिक ने वीरास्वामी परमोल को लिया पिछले मैच के परफॉर्मेंस के बाद। मैं केमार रोच को प्रेफर करूँगा बिकॉज पेसर्स इंपॉर्टेंट है और रोच कंसिस्टेंटली विकेट्स निकालते हैं, सात विकेट्स ऑलरेडी निकाल चुके हैं। अब हमें और प्लेयर लेने हैं, लाइक आप और एक ही प्लेयर ले सकते हो बॉलिंग सेक्शन में, मैट फिशर नहीं खेलेंगे, सिल्स ले सकते हो जिन्होंने सात विकेट्स निकाली है। साकिब महमूद पिछले मैच में चार विकेट ले गए थे। क्रेग ओवरटन एक अच्छे पेसर है, प्लस ये आपको बैटिंग भी दे देते हैं, तो आप कोई भी पेसर इनमें से प्रेफर कर सकते हो, ये आपकी मर्जी रहेगी। मैं थोड़ा सा कंफ्यूज था एक्चुअली साकिब महमूद में और क्रेग ओवरटन में, इन दोनों में से किसे प्रेफर करूँ। पिच मैटर करेगी, अगर पिच रिपोर्ट में मिलता है कि पिच पे ग्रास है पेसर्स के लिए एक्स्ट्रा हेल्प रहेगी तो मैं क्रेग ओवरटन को प्रेफर करूँगा। बट अगर पिच वही पिछले मैच जैसी ही ड्राई पिच भी देखने को मिलती है जहाँ पे रन्स बन सकते हैं तो मैं साकिब महमूद के साथ जाऊँगा, बिकॉज ये थोड़ा सा back of the length bowling करते हैं जहाँ पे ऐसे पिचेस पे विकेट्स मिलती है, तो मैं इनको प्रेफर कर लूँगा। और अभी के लिए इनको ही ले रहा हूँ, पिछले मैच में भी हमारी टीम में थे, चार विकेट निकाली थी, ठीक है। अब हम लोगों ने चार बॉलर्स ले लिए, हमें एक ही प्लेयर लेना है जो विकेट कीपर है। हमारे पास बचते एट पॉइंट फाइव क्रेडिट्स, हम लोग बेस्टो को नहीं ले पाएंगे एंड फिर हम लोग जोशुआ सिल्वा और बेन फोक्स दोनों में से किसी एक को लेना पड़ेगा। मैं सिल्वा के साथ जा रहा हूँ, ठीक है। और गाइस कुछ इस तरीके से बनेगी टीम। अब अगेन पिच रिपोर्ट मैटर करेगा, क्या पिच रिपोर्ट निकल के आ रहा है, और जहाँ पे आपके पास क्रेडिट्स है सिल्वा को ड्रॉप करके सिंपल है जॉनी बेस्टो को लेना, ठीक है, ये आप लोग कर लेना। और अगर आपको एक्स्ट्रा बैटर चाहिए लाइक क्रुमा बोनर और जॉश हेजलवुड और जैक क्राउली, आप केमार रोच को ड्रॉप कर सकते हो, ठीक है, आप ये कर सकते हो अगर आप करना चाहते हो। पिच रिपोर्ट पे ऊपर बहुत कुछ डिसाइड होने वाला है और उस हिसाब से मेरी टीम जरूर चेंज होगी, बट अभी के लिए हमारी ये टीम बनती है। Captain vice captaincy Joe Root, Jason Holder, ये दोनों सॉलिड ऑप्शन है, बट बेन स्टोक्स पिछले मैच के परफॉर्मेंस के बाद पब्लिक बेन स्टोक्स को करेगी, रूट एंड बेन स्टोक्स को मोस्टली पब्लिक करेगी, होल्डर के रन नहीं बन रहे हैं, विकेट्स नहीं मिल रही है। पिच मैटर करेगी, अगर पिच पे पता चलता है कि इस पिच पे पेसर्स को हेल्प है तो मैं होल्डर को ही वीसी करूंगा या फिर मैं कैप्टन भी कर सकता हूँ, ये याद रखना। अभी के लिए हम लोग रूट को कैप्टनसी दे रहे हैं, वीसी में कंफ्यूज टू बेन स्टोक्स और होल्डर के साथ, बट मैं होल्डर के साथ अभी के लिए जाऊंगा, बट हो सकता है फाइनल टीम में बेन स्टोक्स को कर दो बिकॉज बेन स्टोक्स भी रेगुलर बॉलिंग कर रहे हैं, याद रखना।
क्रेग ओवरटन के आने की वजह से हो सकता है बेन स्टोक्स कम बॉलिंग करे, बट करेंगे और अच्छी बॉलिंग कर भी रहे। तो ये तीन प्लेयर्स मैं आपको सजेस्ट करूंगा। ग्रैंड लीग में मोस्टली यही तीनों ट्राई करो और प्लस ऐड कर लो डैन लॉरेंस को और क्रेग ब्रेथवेट को। ये चार पांच प्लेयर्स है जिनको आप लोग ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो। पिच मैटर करेगी, अगर पेसर्स फ्रेंडली पिच है तो ऑब्वियसली पेसर्स बहुत ज़्यादा मैटर कर जाएंगे, वो मिस मत करना। और मैं आपको Telegram Channel पे इन्फॉर्म करूंगा पिच कैसी है, क्या है, कैसे नहीं है, पिच का फोटो मिल जाएगा, मैं आपको आपको शेयर कर दूंगा Telegram Channel पे। तो Telegram Channel से जरूर ज्वाइन होना। Telegram Channel की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगी, फाइनल टीम भी आपको वही मिलेगी, तो बिल्कुल भूलना मत। वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को लाइक करो। यूट्यूब चैनल को अगर आप लोगों ने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है, आपको नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, जल्दी से प्रेस कर दो, नोटिफिकेशन ऑन कर दो, बिकॉज आईपीएल आ रहा है 26 से और आपको बेस्ट एनालिसिस मिलेगी जल्दी से जल्दी, तो बिल्कुल मिस मत करना। Thank you so much guys for watching.